So hi guys and welcome back to Muskaan's Study Mantra. और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ क्लास नाइन्थ का सोशल साइंस का सैंपल पेपर। सीबीएसई ने निकाला है। आप लोगों का जो बेसिक पैटर्न होने वाला है पेपर का वो सेम ही रहेगा, तो प्लीज़ ध्यान से फॉलो कीजिएगा। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिप मैं आपको ये देना चाहूँगी कि जो भी सेक्शन आपको बेस्ट आता हो प्लीज़ उससे ही अटेम्प्ट कीजिएगा, उसी सेक्शन को कीजिएगा जो आपको बेस्ट आता हो सबसे पहले। मैप uh, आता है मैप कीजिए, सेक्शन डी आता है सेक्शन डी कीजिए, सेक्शन बी आता है, ए आता है, जो भी आपको बेस्ट आता है वो कीजिए। लेकिन मेरी एक पर्सनल एडवाइस ये भी है कि जो आपके वन मार्क का क्वेश्चन वाला सेक्शन ए होता है उसको आप एंड में कीजिए, क्योंकि अगर आपका कोई भी एक दो क्वेश्चन छूट गए पेपर में बाय चांस तो आपका जो लॉस है वो कम होगा। लाइक एक एक मार्क्स का क्वेश्चन छूटा कोई दुख नहीं है, लेकिन अगर चार पांच मार्क्स का क्वेश्चन छूटा then it is a great loss. Okay, उसके बाद यहाँ पे हम पेपर पे आ जाते हैं। सेक्शन ए है, इसके अंदर आपको अराउंड ट्वेंटी क्वेश्चंस, ट्वेंटी क्वेश्चंस दे रखे, one marks each, match the following भी है और पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस भी हैं, नॉर्मल एमसीक्यूज भी हैं, असर्शन रीजन भी हैं, टेबल बेस्ड क्वेश्चंस भी हैं, डेफिनेशंस भी हैं, करेक्ट द स्टेटमेंट भी है। अब एक और चीज़, जो भी आपको पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन आती हैं ये पिक्चर्स आपकी बुक से ही होंगी। हिस्ट्री की बुक हो सकती है, ज्योग्राफी की हो सकती है, फिजी सॉरी पॉलिटिकल साइंस यानी कि आपकी सिविक्स की हो सकती है, इकोनॉमिक्स की हो सकती है, कोई भी बुक हो सकती है, उसी से पिक्चर ली जाएगी। मोस्टली सिविक्स की बुक से या फिर हिस्ट्री की बुक से ये पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। इन पिक्चर्स के अंदर जो भी आपके गिवन चैप्टर्स हैं सिलेबस में, उन पिक्चर्स के नीचे कुछ बॉक्सेस होंगे, फिगर के बारे में उन्होंने डिस्क्रिप्शन दे रखी होगी। प्लीज इन फिगर्स को, इन फोटोज को, इन पिक्चर्स को ध्यान से पढ़ के देख के जाना, क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तुम आगे टेंथ में पेपर दोगे तुम्हें ज्यादा इंपॉर्टेंट आएंगे। ठीक है, तो ये फिगर्स को अच्छे से एक बार पढ़ लेना कि क्या लिखा है। और मोस्टली ये हिस्ट्री या फिर सिविक्स से ही आते हैं, तो सिविक्स और हिस्ट्री के उस पर ज़्यादा ध्यान देना। दूसरा, आपको आपकी टीचर्स अब एग्जाम से पहले बता देंगी कि कौन से चैप्टर की कितनी वेटेज है, हिस्ट्री की कितनी वेटेज है, सिविक्स की कितनी है, इकोनॉमिक्स की कितनी है और ज्योग्राफी की कितनी है। साइंस में मोस्टली इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन होता है, लेकिन सोशल साइंस में हिस्ट्री या सिविक्स को ज़्यादा वेटेज मिलती है मोस्टली, और ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स को वेटेज थोड़ी कम मिलती है। और इंटरनली भी कुछ चैप्टर्स को वेटेज ज़्यादा मिलती है। लाइक हिस्ट्री में आपका फ्रेंच रेवोल्यूशन की वेटेज आपकी जो ये फॉरेस्ट लॉज वाला चैप्टर है हमारा, फोर्थ चैप्टर है या फिफ्थ चैप्टर है, कॉलोनियल फॉरेस्ट लॉज वाला, उसके अकॉर्डिंगली ज़्यादा होगी। तो हर चैप्टर की इंटरनली भी वेटेज डिफरेंट होती है, तो उस अकॉर्डिंगली चैप्टर्स को प्रिपेयर करना। ओके, जिस चैप्टर की वेटेज वेटेज ज़्यादा है उसको ज़्यादा प्रिपेयर करना। जिन चैप्टर्स की वेटेज कम है उसमें से सिर्फ इंपॉर्टेंट या फाइव मार्कर्स क्वेश्चन करना, क्योंकि उन्हीं में चैप्टर कंप्लीट कवर हो जाता है। ठीक है, तो उस अकॉर्डिंगली आप अपना प्रिपेयर करना। उसके बाद यहाँ पे आपके ट्वेंटी क्वेश्चन जो हैं ये आपके असर्शन रीजन वाले भी आएँगे, पैसेज बेस्ड क्वेश्चन भी आएगा, जैसे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी दे रखा है। ये ट्वेंटी क्वेश्चन आपको हैं one marks each. Section B पे आ जाते हैं, थ्री मार्कर्स ईच क्वेश्चन है। इसमें भी सोर्स बेस्ड क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, सोर्स में से क्वेश्चन आएगा। सोर्स बेस्ड क्वेश्चन कहाँ से आते हैं? आपकी बुक में ना बड़े बड़े डब्बे बने होंगे पूरे पूरे पेज भर के, उसमें सोर्स लिखा होता है। हम यूजुअली इनको नहीं पढ़ते हैं, केस स्टडीज होती हैं, हम कभी ध्यान नहीं देते कि हमें इन्हें पढ़ना भी है, ठीक है। लेकिन इन्हीं डब्बों में से कई बार बड़े बड़े डब्बे होते हैं, बड़े बड़े पूरा पूरा पेज भर के, कभी छोटे छोटे साइड में भी दिए होते हैं, लेकिन इन्हीं सोर्सेज में से ये क्वेश्चन बनते हैं। तो आप पढ़ना चाहो पढ़ सकते हो, लेकिन सोर्स को पढ़ने की कोई ऐसी कंपल्शन नहीं है, क्योंकि ये पैसेज बेस्ड क्वेश्चन ही है। आपने पढ़ रखा होगा तो आपको और ज़्यादा आसानी हो जाएगी। मतलब अगर आप बुक से प्रिपेयर करके चलोगे इन सोर्सेज को तो आप काफ़ी ईजिली थोड़ा सा ही पढ़ के आपको बैकग्राउंड स्टडी क्लियर होगी तो आप आराम से कर लोगे, नहीं तो यहाँ पे नॉर्मल अनसीन पैसेज की तरह समझना और इनको कर लेना, ठीक है। ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चंस आते नहीं है, सोर्स बेस्ड वाले इजी होते हैं, लेकिन अगर आपने एक बार बुक में पढ़ रखा होगा तो आपके पास एक बैकग्राउंड नॉलेज होगी, तो उससे आपका आंसर इन्हेंस हो जाएगा, ज़्यादा कुछ नहीं है। और ये इकोनॉमिक्स में से ये जो योजनाएँ होती हैं, जो भी हमारे प्रधानमंत्रियों ने चला रखी हैं, सो कॉल्ड योजनाएँ, लाइक यहाँ पे अंत्योदय अन्न योजना है और ये Mahatma Gandhi national rural employment act, ऐसे बहुत सारी योजनाएँ हैं तुम्हारी बुक में, छोटी छोटी भी लिखी होंगी लेकिन उसमें साइड में छोटे छोटे फीचर दे रखे होते हैं, उसी से आंसर बनाना होता है। तो प्लीज ये योजनाएँ वाला चैप्टर जरूर कर लेना, कोई भी योजना आ सकती है तुम्हें और काफी इंपॉर्टेंट है, काफी मार्क्स कैरी करते हैं। तीन मार्क्स कोई छोटी बात नहीं होती, ऐसे तीन तीन सोचोगे ना कुछ नहीं होता, तीन मार्क्स के ये बहुत नंबर कट जाते हैं। तो कोई भी चीज़ है छोड़ो मत, हो सके तो थोड़ा ही सही उसे याद करो, और प्लीज कोई भी क्वेश्चन अनअटेम्प्टेड मत छोड़ देना। कुछ भी बैकग्राउंड नॉलेज है, इधर उधर की भी नॉलेज है उस चैप्टर में, उस चीज की नहीं है लेकिन उस चैप्टर के बारे में कुछ कुछ पता है, तो कहानी डाल के ही सही कुछ तो लिखो, क्योंकि कुछ तो नंबर देगी। खाली छोड़ने से अच्छा है कि कुछ लिखो उसके अंदर, ठीक है। सेक्शन सी आ जाता है, सेक्शन सी में आपके फाइव मार्कर्स क्वेश्चन आ जाते हैं। यहाँ पे भी आपको एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, पैसेज दे रखा है, लेकिन ये क्योंकि अब फाइव मार्कर्स है और ये ज्योग्राफी में से दे रखा है, तो प्लीज अच्छे से एक बार पढ़ के जाना, क्योंकि आप फाइव मार्कर्स का एक छोटे से पैराग्राफ से आंसर नहीं बना सकते।
दूसरा एक टिप ये भी दूंगी सोशल साइंस के लिए, अभी पेपर्स को, फाइनल एग्जाम्स को टाइम है, तो एक बार सारे चैप्टर्स को पढ़ के अपने हाथ से निकाल दो, आपके दिमाग में एक बार फीड हो जाएगा चैप्टर कि हाँ ऐसा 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 कुछ हुआ था, तो आप इजीली पेपर को अटेम्प्ट कर पाओगे। अभी पेपर्स को टाइम है, अभी काफ़ी टाइम है, लाइक मार्च में पेपर्स होंगे, फेब एंड में पेपर्स होंगे, अभी काफ़ी टाइम है। चैप्टर्स को रोज चाहे एक पढ़ो आधा पढ़ो, लेकिन पढ़ना शुरू करो, चैप्टर्स की रीडिंग की हैबिट बनाओ ताकि आप पेपर अटेम्प्ट कर सको आराम से। ठीक है, यहाँ पे आपको ये आपको सेक्शन शुरू होता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन से क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर तक आपके फाइव मार्क्स के क्वेश्चन हैं। और फिर आपका मैप बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है, दो मार्क्स का मैप आपको हिस्ट्री से और चार मार्क्स का मैप आपको ज्योग्राफी से है। तो यही है आपका पेपर। प्लीज चैप्टर्स पढ़ के जाना, पिक्चर्स को अच्छे से पढ़ के जाना, एक्सट्रैक्ट्स का ध्यान रखना, सोर्सेज जरूर पढ़ लेना और पॉइंटर्स, जैसे मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में बताया था, पॉइंट्स दोगे, थ्री मार्क्स का क्वेश्चन है, three points with heading and proper explanation देना। फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है, five point, six point, seven points जितने तुम्हें आते हैं विद हेडिंग, और उन हेडिंग के नीचे भी जो प्रॉपर आपकी एक्सप्लेनेशन हो वो दो चार लाइंस की हो, उससे एक अच्छा आंसर बनता है। ठीक है, फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है ना, तो कम से कम एक से डेढ़ पेज का आंसर आपको लिखना ही लिखना है। टीचर सोशल साइंस में आंसर की लेंथ देखती है। अगर पॉइंट में हेडिंग नहीं बनती, कीवर्ड्स को अंडरलाइन कर दो। और ये नहीं है आपने पेंसिल से अंडरलाइन करना है, ब्लैक पेन से हेडिंग देनी है, कुछ नहीं है। सिंपल पेपर लिख रहे हो, ब्लू पेन से आपने हेडिंग दी, उसी को बस अंडरलाइन कर दो ब्लू पेन से। अगर आप पेंसिल से कीवर्ड्स को अंडरलाइन नहीं कर सकते, ब्लू पेन से ही कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। टीचर को बस वो एक बार हाईलाइट होके दिखना चाहिए। अंडरलाइन भी नहीं करना तो आप हेडिंग दे रहे हो, कैपिटल्स में हेडिंग लिख दो, इतना तो आप कर ही सकते हो। और अगर आपके पास पेपर खत्म होने के बाद टाइम बच जाए तो हर एक सेक्शन के बाद एक लाइन खींच देना सेक्शंस को डिस्टिंग्विश करने के लिए, सेक्शन अच्छे से मेंशन करना, क्वेश्चन नंबर अच्छे से मेंशन करना, ठीक है, उससे पेपर की क्वालिटी इन्हांस हो जाती है। अगर आप लोगों को इसके बाद भी कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट्स करके पूछ सकते हो। Till then bye, do like, share and subscribe.